नमस्कार दोस्तों, मैं deepak pandey आपके अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आपको मास कम्युनिकेशन जर्नलिज्म का कोर्स allahabad university से करना है तो उसके फॉर्म ऑनलाइन होने स्टार्ट हो गए हैं। आप वहां पर ऑनलाइन फॉर्म को फिल कर सकते हैं और आप वहां से बैचलर ऑफ मास मीडिया और बीवोक एंड एमवोक का कोर्स कर सकते हैं जो जर्नलिज्म एंड मास कम्युनिकेशन से रिलेटेड है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे वहाँ पर कैसे आप एंट्रेंस टेस्ट दे सकते हैं और वहाँ पर एंट्रेंस टेस्ट की फ़ीस क्या है, इसके अलावा एंट्रेंस एग्जाम का सिलेबस क्या है, आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया कैसी होगी और कुछ सीटें को बढ़ाई गई है, वो सीट जो बढ़ी है तो कितने ब्रांच में कितनी सीटें बढ़ी हैं उसके बारे में भी हम बात करेंगे। देखिए दोस्तों, फॉर्म तो ऑनलाइन होने स्टार्ट हो गए हैं लेकिन अभी इसकी अंतिम तिथि की घोषणा कोई नहीं हुई है। तो अभी आप जो है दस मई से फॉर्म स्टार्ट होना शुरू हो गए हैं, तो जितना जल्दी हो सके अगर आपको allahabad university से कोर्स करना है तो आप उस फॉर्म को फिल कर लें। अगर फीस की बात करें तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए सोलह सौ रुपये फ़ीस है आपकी फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, तो आप उसको फ़ीस को पेड कर रही है। इसके अलावा अगर आप एस सी, एस टी या पी एच कैटेगरी में आते हैं तो आपके लिए आठ सौ रुपये फ़ीस है। इंस्टीट्यूट ऑफ प्रोफेशनल स्टडीज़ में इस बार सीटों को बढ़ाया गया है। अगर मैं बात करूँ तो आपका जो है B A in B A in media studies में आपका जो है अगर पूर्व में छियालीस सीट थी तो इस बार आपका सत्तावन सीट हुआ है। वहीं वीवोक में आपका जो है पचास सीट हुआ है और एमवोक में आपका पचास सीट हुआ है। वीवोक और एमवोक की बात करें तो पिछले वर्ष चालीस सीट थी, इस बार दस सीटों की बढ़ोतरी हुई है। वहीं आपका बीए इन मीडिया स्टडीज़ में आपका जो है ग्यारह सीटों की बढ़ोतरी हुई है। ये बेहद खुशी की बात है और अच्छा इंस्टीट्यूट है वहाँ पर। हालांकि सेल्फ फाइनेंस है, फीस थोड़े ज़्यादा है, सेमेस्टर वाइज फीस लगती है, लेकिन उसी अनुसार आपको जो है वहाँ पे ट्रेनिंग मिलती है, वहाँ की फैकल्टी अच्छी है और आपको जो है जो आपको आपका जो प्रैक्टिकल होता है वो बहुत बेहतर यहाँ पर कराया जाता है। और आपको बात करें सेंट्रल यूनिवर्सिटी है तो आपको फीस भी आपकी स्कॉलरशिप के ज़रिए वापस मिल जाती है अगर आपका इनकम सर्टिफिकेट बन जाता है और वो कम दायरे में रहता है तो। तीन कोर्स यहाँ पर अवेलेबल हैं, BA in media studies, BVoc और MVoc. BA in media studies और बीवोक इन मीडिया स्टडीज़ दोनों ट्वेल्थ पास कैंडिडेट के लिए है और तीन साल का कोर्स है और आपका छः सेमेस्टर इसमें आते हैं। इसके अलावा बात करें एमवोक का तो एमवोक आपका जो है मास्टर लेवल पे है, ग्रेजुएशन आप पास होने चाहिए। आप बीए इन मीडिया स्टडीज़ से आप किए हों तो आपका जो है एमवोक में एडमिशन हो जाएगा। अब एंट्रेंस टेस्ट की बात करें तो इसमें आपका जो है सिलेबस की बात करें तो इसमें आपका जो है पहले मैं बीए इन मीडिया स्टडीज़ और बीवोक इन मीडिया स्टडीज़ की बात करूँ तो इसमें आपका जीके पूछा जाता है। जीके में आपका Indian history, polity, geography, Indian economy, general science और और कंप्यूटर नॉलेज के बारे में पूछा जाता है। इसके अलावा current affair, language proficiency, Hindi और इंग्लिश, और इसके अलावा रीजनिंग, और आपका जो है जो मीडिया से संबंधित है जैसे रेडियो, टीवी और प्रिंट मीडिया और सिनेमा से रिलेटेड भी क्वेश्चन आपके एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। एमवोक की बात करें तो वहाँ पर जो है आपका पूरा जैसे बीए में है आपका जीके, करंट अफेयर और आपका इतना पूछा ही जाता है। इसके साथ ही आपका दो तीन चीज़ें बढ़ जाती हैं एमवोक में, वो है आपको मास कम्युनिकेशन सब्जेक्ट के बारे में भी थोड़ी जानकारी हो, जैसे मास कम्युनिकेशन का मीनिंग क्या है, इसके टाइप कितने होते हैं, इसके फंक्शंस क्या हैं, बैरियर्स क्या हैं और आपके इसमें टूल्स क्या-क्या होते हैं। इसके अलावा बात करें तो आपको जो है भारतीय जो मीडिया है उसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए, चाहे वो प्रिंट से रिलेटेड हो, रेडियो से, और आपका टीवी और ऑनलाइन जर्नलिज्म, और प्रेजेंट में क्या ट्रेंड कर रहा है उसके बारे में भी आपका जो है। और इसके साथ ही आपको जो है आर्टिकल उन्नीस ए के बारे में एमवोक सिलेबस में पढ़ना है, जो आपका वाक और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की आज़ादी देता है, उसी में प्रेस की स्वतंत्रता भी निहित है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप जो है ट्वेल्थ इस साल पास किए हैं तो ठीक है, अगर आपका एक साल का गैप है तो आपके पाँच नंबर हर साल जितने भी गैप हैं आपका पंद्रह परसेंट नंबर आपका काटा जाएगा। गैप को लेकर हर गैप में आपका पाँच नंबर काटा जाएगा। तो आप जो है चैनल से जुड़े रहिए ताकि आपको नए जो अपडेट है वो मिलती रहे। और वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इसके अलावा जो है आप हमारे अगर चैनल पे नए हैं तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको जो है जर्नलिज्म से जुड़ी हुई ऐसी ही अपडेट मिलती रहे।